अब देखो यार मार्किट में काफी परकार के हैक पाए जाते हैं लेकिन उन्हें डाउनलोड कैसे करें उनको अप्लाई कैसे करें मतलब की सिंपली भाशा में बोलूं तो उनका इस्तिमाल कैसे करें हमें इसके बारे में कोई भी नॉलेज नहीं है लेकिन अपना में मुद्धा ये नहीं है अपना में मुद्धा ये है कि आखिर तुम लोगों को है कि जरूरत क्यों पर रही है मतलब कि आखिर क्या वज़ा आन पड़ी कि तुम लोगों को आखिर कार है कि उसकरना पर रहा है मतलब भाई इतने बुड़े दिन तो नहीं आने लगते यार तो इसका मतलब यह तोरी नहीं कि भाई अज्जू भाई भी अपने पीसी में हैक लगाएंगे यार उन्होंने अपनी आवाज के सहारे लोगों को अपना फैन बनाया हाला कि मैं भी एक टाइम पर उनका बहुत बड़ा फैन था ऐसा नहीं है कि अभी नहीं हो नूबि के लिए तो बहुत को संटोष्ट है कि हां इससे मुझे मजहा आता है तो हबाई अपन लोग इस पोईट के बारे में ठोड़ा सोच कर सकते हैं मदलब खुद केस एक ammonia लिए तो बंडा क्रोंग कोल के वीडियो देखता हूँ तुमने इस वीडियो से पहले यूटूब पे काफी सारी और भी वीडियो देखियोंगे कुछ वीडियो में तुम लोगों को हैक मिले होंगे लेकिन प्रूफ नहीं और कुछ में तुम लोगों को कभी अपनी life में नहीं हुआ क्योंकि यार देखो अगर तुम लोग ये सोचते हो ना कि तुम लोग अगर hack लगा लोगे और hacker बनके सभी बंदों को मार दोगे तो तुम लोग को satisfaction मिल जाएगा तो भाई ये पूरी तरीके से गलत है मैंने भी सोचा था जब पहली बार Chrome बे वीडियो देख रहा था कि सिर्फ एक ही देखूंगा लेकिन कई साल बीट गए अभी तक वो एक वीडियो बंदी नहीं हुआ I mean to say कि यार hack लगाना आसान नहीं है और अगर तुम लोग ये सोचते हो कि तुम लोग भी यूट्यूबर्स की तरह hack लगा के मारने लग जाओगे तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि market में कई परकार के hack आते हैं अगर हमने ये सस्ते वाले hack यूज कर लिये ना तो एक तो अपना ID जाएगा और दूसरा hacks में यार बहुत जादा glitch होते है मतलब कभी तुमारा game back हो जाएगा कभी internet problem आएगा कभी auto back हो जाएगा और कभी तो कभी भाई phone ही बंद हो जाता है और मैंने तो यहां तक सुनाए कि कुछ लोगों की तो ID भी बैन हो जाती है main वाली मतलब कि भाई वो लोग hack यूज करते है अपनी guest ID में लेकिन उनकी main ID जो है वो बैन हो जाती है यह ता कुछ match न हुआ वो इसलिए क्योंकि जब भी वो hack की कोई भी application या फिर file download करते है न तो उसका एक अलग से catch या फिर बोल सकते है अलग से एक छोटी file बनके न मोबाइल में store रहती है और जब अपन लोग अपनी main ID यूज करते है न तो वो glitch जो अपनी main ID भी यह तुम लोगों को नहीं बोला पास में मच्छर आ गया था उसने काट लिए एकदम से तो मेरे मुझसे जजबाती होकर यह कुछ शब्द निकल गए तो थोड़ा संभाल लेना यार और हां यार आज कल यह वाला मीम भी काफी जादा वाइरल हो रहा है यह देशी गेमर जो बोलता है कि किसी की भी अगर आईडी बैन हो जाए तो इस बंदे के पास चले जाना यह बंदा आईडी अन्बैन करवा देगा यह वाला मीम कते कते हैं भाई फेक नहीं बोल सकते मतलब की डेसी गेमर जो है ना भाई उसने मजाक मजाक में बोला था मतलब एक जब लोग टेग प्रोश के पास आते थे कि वहाई अपना आईडी अन्बैन करवा दे न्बैन करवा दे तो भाई उसने मजाक मजाक में यह बोला है बाकि अगर फिर भी यार तुम्हारे मन में इच्छा है कि तुम्हें कुछ बिना कुछ करके भी मतलब हर कुछ करके भी में hack use करना ही करना है तो भाई देखो simply तुम लों को मैं तरीका बताते तो तुम लों को YouTube पे जो यह सर्च किया है ना topic की how to hack free file या फिर how to use headshot hack in free file वैसा ही तुम लों को सर्च करना है सर्च करने के बाद जैसे result में तुम लों के सामने वीडियो शो होंगे ना तो तुम लों को ऐसी वीडियो देखनी है जिसकी जो duration है ना मतलब time है ना वो 8 से 10 मिनट या फिर 10 मिनट के ऊपर हो क्योंकि ऐसी वीडियो सिर्फ वही बंदा बनाता है जिसने hack भी दिया हो प्रूफ भी दिया हो और hack लगा के मतलब सब कुछ दिखाया हो मतलब की कैसे hack यूज करते इसको कैसे लगाना है अप्लाई करने के बाद क्या क्या रिस्क होंगे precautions सब कुछ जो है theory based सब कुछ उसने समझाया होगा तब भाई उस बंदे ने इतनी लंबी वीडियो बना यह ना तो तुम लोग उस वीडियो को देख लेना तुम लोग को सब कुछ समझ में आ जाएगा बाकि यार अगर तुम लोग मेरे से और भी ग्यान लेना चाहते हो त तुम समझे नहीं और बात में मेरी बाते याद करकर के तुम लोग रोया करोगे यार बाकी भाई मैं तो यहीं बोलूँगा कि hack use मत करो और अगर कहीं से तुम लोग को hack मिल भी जाए तो इंस्टा पर आके मेरे को भी दे देना